आ, नमस्कार साथियों, मैं अरुणवीर सिंह आप सभी का ITI Adda247 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं साथियों। तो साथियों, आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन देना है, यानी कि आप में से कई बच्चों के अंदर ये होता है ना कि आ, सर आईटीआई करते हैं तो आईटीआई से क्या हमको बेनिफिट मिलता है, या फिर हमको आईटीआई करने से आ, कौन सी जॉब लगने वाली है, कैसा क्या है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि अगर आप गवर्नमेंट तैयारी करना चाहते हैं तो मैं आपको आईटीआई से रिलेटेड पांच ऐसे आ, जो सरकारी नौकरी आप कह सकते हो या फिर आप कह सकते हो कि गवर्नमेंट जॉब की अगर आप नौकरी लेना चाहते हैं और आप आईटीआई से किए हैं, अगर आप आईटीआई कर रहे हैं या आईटीआई कर चुके हैं और आप सोच रहे हैं कि कोई गाइड करने वाला आ, मुझे मिल जाता, मुझे बताने वाला, तो साथियों आपके लिए आ, मैं जो है आ, आपको बताने जा रहा हूँ आईटीआई से आ, जो अगर आप आईटीआई कर रहे हैं, जिस भी ट्रेड से कर रहे हैं और आपको कहाँ कहाँ गवर्नमेंट जॉब मिल सकती है उसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो साथियों आ, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आ, हमारी जो क्लासेस है डेली सुबह आठ बजे, कितने बजे बेटा? सुबह आठ एम पे डेली हमारी एमसीक्यू की क्लासेस चलती हैं। किसकी क्लास चलती है बेटा? एमसीक्यू की क्लासेस चलती हैं सुबह आठ बजे, ठीक है। और हमारी जो क्लासेज है थ्योरी कॉन्सेप्ट जिसे कह सकते हो या फिर आप कह सकते हो कि जो हमारा ट्रेड से संबंधित जो क्लासेज इलेक्ट्रीशियन की है वो चलती है सात बजे। कितने बजे चलती है? सात बजे। तो आइए हम आपको बताते हैं कि क्या-क्या आपको आपके फीचर हैं। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको भी पता है साथियों कि जो Railway की वैकेंसी है, यानी भारतीय रेल, कौन सी रेल? भारतीय रेल, इसमें सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट आईटीआई के लिए निकलता है, चाहे आप किसी भी ट्रेड से हों। तो सबसे पहले हम अथॉरिटी रखते हैं Railway को, और Railway में जो वैकेंसी आती है बेटा वो आती है आपकी असिस्टेंट लोको पायलट और किसकी? टेक्नीशियन की। इसमें जो आपकी योग्यता है वही जो आपने किया है, टेंथ पास है और आपके पास आईटीआई का किसी भी ट्रेड से सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो सबसे पहला क्या है आपको, आपको जो आप गवर्नमेंट नौकरी करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपकी जो आ, कहते हैं ना भारत की सबसे बड़ी नियोक्ता अगर कहते हैं तो इसी को कहते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट जो जॉब का नोटिफिकेशन निकलता है सबसे ज़्यादा Railway में ही निकलता है। तो साथियों आपको Railway में अगर आपको तैयारी करना चाहते हैं और Railway में अगर आप असिस्टेंट लोको पायलट या टेक्नीशियन बनना चाहते हैं तो आपके लिए आईटीआई ट्रेड से जो भी आप ट्रेड हैं आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तैयारी करके आप नौकरी ले सकते हैं, ठीक है। चलो दूसरा हमारा साथियों आपका Metro. अब Metro की वैकेंसी भी आती रहती हैं, जैसे आपका एलएमआरसी हो गया, डीएमआरसी हो गया, है ना। और आपके जितने भी Metro संस्था हैं वहाँ से जैसे भी गुजरात Metro की वैकेंसीज आई हुई हैं, तो जितनी भी हमारी Metro की संस्था है, आप वहाँ पर भी आप जॉब कर सकते हो, है ना। यानी कि अगर आपने आईटीआई किया है तो आपको यहाँ भी चांस बन जाता है आपको कि भाई आपको Metro में भी अगर आपको काम करना है तो आपको मौका मिल जाता है, ठीक है। चलिए अब हम आगे बात करते हैं साथियों। अगला हमारा है Electricity Board. कौन सा बोर्ड है बेटा? Electricity Board, जो हर राज्य में होता है। यानी आपका जो इलेक्ट्रिसिटी का जो बोर्ड है यह कहाँ पर होता है? हर एक राज्य में। यानी कि जैसे यूपी का है तो वहाँ का उत्तर प्रदेश का उत्तर प्रदेश पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड होता है, ऐसे ही एमपी का, ऐसे ही बिहार का, ऐसे ही झारखंड का, हर जगह का अपना अपना बोर्ड होता है। आप अगर आईटीआई किए हैं, अगर आपने इलेक्ट्रीशियन से किया है तो आपको ज़्यादा चांसेस बन जाता है आपको Electricity Board में काम करने का, ठीक है साथियों। अगर आपने फिटर वगैरह किया है तो हो सकता है कि आपको मिल जाए वहाँ पर, जहाँ पर उत्पादन होता है बिजली का, वहाँ पर भी आपको इसमें काम करने का मौका मिल जाता है। तो साथियों ये तो हमारी तीसरी थी जो कि आपको चांसेस बन जाते हैं नौकरी की। और एक चीज़ मैं और बताता हूँ बेटा, जिसे बोलते हैं PSU। PSU का मतलब होता है बेटा पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, यानी कि आप कह सकते हो कि यह जॉब आपको, जैसे हम कहते हैं ना कि हम जॉब करना चाहते हैं BHEL में, क्या हमको क्वालिफिकेशन चाहिए? तो कुछ नहीं साथियों, आपको केवल आईटीआई पास, या अगर आपने टेंथ किया है, आईटीआई कर चुके हैं या कर रहे हैं, या फिर आपने मूड बनाया है नहीं सर हमको तैयारी करना है और इसके लिए थोड़ा हमको बताइए, तो आप PSU पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में भी आप काम कर सकते हैं, जिसमें आपका आता है BHEL आता है, ठीक है। BHEL के बाद एचपी, आपने देखा भी होगा कि आपके पास एचपी हिंदुस्तान पेट्रोलियम का या कह सकते हो, या फिर आप एचपी के लैपटॉप वगैरह भी देखे होंगे, आप वहाँ भी आपकी रिक्वायरमेंट आती है। इसके अलावा साथियों इंडियन ऑयल में भी आती है, एमटीएनएल में भी वैकेंसी आपको देखने को मिल जाता है, नालको में भी आपको काम करने को मौका मिल जाता है बेटा। इसके अलावा steel authority of India limited में भी आपको काम करने का मौका मिल जाता है। इसके अलावा आपको HAL यानी HAL में भी आपको काम करने का मिल सकता है, जो आपका लखनऊ में भी है। ऐसे ही कई जगह है, यहाँ पे कई बच्चे अप्रेंटिस भी कर रहे हैं हमारे जानने में। तो साथियों इसके अलावा आपकी जो वैकेंसीज है बेटा, और इसके बाद चौथा नंबर हमारा आता है क्या, इंडियन आर्मी। क्या इंडियन आर्मी, अभी देखिए बी एस एफ में रिसेंट अभी वैकेंसीज भी आई हुई है। तो आप इंडियन आर्मी की किसी भी, यानी कि चाहे आपकी जो तीनों सेना हो, थल सेना, वायु सेना या फिर आपकी जो जल सेना हो, सब में आपकी हमेशा आपको रिक्वायरमेंट मिलता ही रहता है कि आपने अगर सीआरपीएफ में आता है ना कि इलेक्ट्रीशियन के लिए, या फिर फीटर का, या फिर मोटर मैकेनिक करने वाले जितने भी हमारे छात्र होते हैं उनको चांस मिल जाता है आपको नौकरी करने का। अगर आपने गवर्नमेंट नौकरी के लिए देख सोचा है कि हमको आईटीआई हमने किया है और हमको किधर मतलब किस संस्था में जाना चाहिए, कैसे तैयारी करना चाहिए, आपको इंडियन आर्मी में भी आपको चांस मिलता है। इसके अलावा बेटा आपको इंडियन आर्मी के अलावा आप अगर चाहते हैं डीआरडीओ जो रिसेंट अभी पेपर हुआ भी है, आपके कुछ ही दिन पहले ही पेपर हुआ है डीआरडीओ में, तो आपको डीआरडीओ में भी आपको काम करने को मौका मिल जाता है, है ना। डिफेंस डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन में आपको काम करने का, यानी डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में भी आपको काम करने का मौका मिल जाता है, ठीक है, अगर आपने आईटीआई किया है तो। आप किसी भी ट्रेड से हो, हो सकता है। और ज़्यादातर इसमें तो ये वैकेंसी जो आती है बेटा वह इलेक्ट्रीशियन का ज़्यादा आता है, उसके बाद फिटर का भी आता है। फिटर के साथ साथ आपका मोटर मैकेनिक की भी वैकेंसीज आपको देखने को मिल जाती है, या फिर कोपा भी कभी-कभी आपसे पूछ लेता है। इसके अलावा आपका बेटा है इसरो, अगर आप साइंटिस्ट वगैरह के साथ काम करना चाहते हैं तो आपको इसरो में भी आपको वैकेंसी हर साल आपको देखने को मिल जाती है। कहाँ पर देखने को मिल जाती है? हर साल आपको वैकेंसी देखने को मिल जाती है अगर आपने आईटीआई पास किया है, या फिर आप आईटीआई अभी कर रहे हैं, या फिर आपने तैयारी करने के लिए सोचा है, तो आपको ये मैंने आपको बताया टॉप फाइव, यानी कि आप कह सकते हो कि पाँच बेस्ट जगह, या आप कह सकते हो कि जो गवर्नमेंट तैयारी आप करना चाहते हैं तो ये पाँच जगह ऐसी है जहाँ पर आपको नौकरी हमेशा आपको आ, मिलती रहती है, यानी कि आपको आ, मौका मिल जाता है। इसके अलावा आपके कॉलेज वगैरह, जैसे मान लीजिए नवोदय विद्यालय हो गया, या फिर और कई कॉलेज हो गया, जैसे जैसे टीचर की वैकेंसीज भी आती है, जैसे यूपी ट्रिपल एस सी कराता है आ, कि मतलब आईटीआई में टीचर के लिए रखा जाता है, तो आप कॉलेज वगैरह के लिए भी इसके अलावा अगर आपने आईटीआई या सीटीआई कर लिया है तो आपको मौका मिल जाता है साथियों। तो ये आपको छोटी सी हमको एक जानकारी देनी थी कि अगर आपने आईटीआई किया है और आईटीआई करके अगर आप चाहते हैं कि मतलब हम कुछ नया कुछ करना चाहते हैं या फिर नया कुछ बनना चाहते हैं, तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है बेटा कि आप Railway ALP/Technician के लिए भी आप एलिजिबिलिटी हो सकते हैं। इसके अलावा हर राज्य में आपका Electricity Board का होता है, आप वहाँ भी कर सकते हो, Metro में कार्य कर सकते हैं। इसके अलावा आप कहाँ पर कार्य कर सकते हो बेटा? इसके अलावा आप Electricity Board, चाहे आप यूपीपीसीएल में या बिहार के लिए या फिर झारखंड या फिर मध्य प्रदेश, किसी भी राज्य की अगर वैकेंसी आए, चंडीगढ़, हरियाणा, कहीं भी आपको काम करना है तो आप आराम से काम कर सकते हो, ठीक है। और इसके अलावा बेटा हमने बताया कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेक अंडरटेकिंग वाले में भी आप कार्य कर सकते हैं, जैसे आप वेल, नालको, M T N L, H P, जहां भी आपको करना है। इसके अलावा भारतीय सेना की अगर आपने ख्वाब देखा है, इंडियन आर्मी में भी आपको काम करने को मौका मिल जाएगा। और इसके अलावा बेटा डीआरडीओ और इसरो में भी आपको काम करने को मिल जाता है। तो आप में से अगर कोई भी बच्चा आ, इस जानना चाहता या आ, जानने कहने का मतलब ये है कि अगर आप इच्छुक हैं या इच्छुक मतलब आप गवर्नमेंट नौकरी करना चाहते हैं और अगर आपने आईटीआई किया है तो आपके लिए ये आ, ये हमारा एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। तो अगर वीडियो अच्छी लग रही है साथियों तो आप इसको क्या कर दीजिएगा, आगे भी आपके दोस्त मित्र जो भी हों उनको शेयर कर दीजिएगा। क्लासेज अगर आपको आ, हमारा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपका कोई सुझाव होगा तो आप कमेंट भी कर दीजिएगा ताकि हम आप उस कमेंट का आपको जवाब दे सकें। तो बस आज के सेशन को ही रखते हैं, मिलते हैं फिर एक कुछ और मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए। जय हिंद, जय भारत।